कहते हैं राम की माया कहीं धूप और कहीं छाया। Barack Obama ने जहां Rahul Gandhi को एक नर्वस बच्चा बता दिया, तो वहीं जानिए Sonia Gandhi के बारे में क्या कहा और प्रधानमंत्री मोदी के बारे में क्या कहा। वहीं दूसरी तरफ क्या चीन ने सचमुच लेजर बीम से भारत के सैनिकों पर हमला करा? यह खबर बड़ी तेजी से फैल रही है। वहीं भारत से हारने के बाद पाकिस्तान पहुंच गया है चीन के दरवाजे पर, और चीन ने क्या शर्त रख दी है पाकिस्तान के सामने? क्या पाकिस्तान पूरी तरीके से दिवालिया होने की स्थिति में पहुंच चुका है? आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। भारत में एक तबका ऐसा भी है जो प्रधानमंत्री मोदी के विरोध में किसी भी हद तक जा सकता है। वैसे कुछ ऐसे पत्रकार भी हैं जो लगातार भारत के सफलताओं को तो नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन छोटी से छोटी चीज़ों को भी बड़ी असफलता बताकर मौजूदा सरकार की छवि को खराब करने की कोशिश करते हैं। हालांकि इसमें एक नहीं कई ऐसे पत्रकार हैं शामिल। अब the print के पत्रकार शेखर गुप्ता ने भी कुछ इसी तरह का बयान दिया है। The print के इस पत्रकार और मालिक ने भारत के प्रधानमंत्री मोदी की तुलना नेहरू से कर दी है और उनका कहना है कि जो गलती चीन को डील करने में नेहरू ने की थी वही मोदी कर रहे हैं। वैसे इस तरह के लिब्रांडुओं को कुछ कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि अभी तक जो नीति दिख रही है प्रधानमंत्री मोदी की चीन को डील करने की, वह बहुत ही अच्छी है। और अगर कांग्रेस की सरकार होती तो अब तक तो वह जमीन लेकर अंदर आ भी चुका होता। वैसे कांग्रेस से याद आया, Barack Obama ने जहां Rahul Gandhi को एक नर्वस बच्चा बता दिया, तो वहीं Sonia Gandhi के बारे में भी लिखा है। हालांकि Sonia Gandhi के राजनीतिक जीवन पर तो उन्होंने कोई टिप्पणी अपनी किताब में नहीं करी है, लेकिन उन्होंने उनकी खूबसूरती पर टिप्पणी जरूर करी है। Barack Obama के अनुसार Sonia Gandhi खूबसूरती की मिसाल हैं। वहीं दूसरी तरफ प्रधानमंत्री मोदी की बात करें तो उनकी तारीफ में उन्होंने काफी कुछ लिखा है।
Barack Obama ने लिखा है कि एक छोटी सी जगह से इतनी ऊंचाई तक पहुंचे, अपने पिता के चाय बेचने के कारोबार में मदद करने से लेकर प्रधानमंत्री बनने तक के सफ़र को अगर देखें तो यह दिखाता है कि भारत में लोगों के अंदर कितनी क्षमताएं हैं। और जहां तक प्रधानमंत्री मोदी के व्यक्तित्व की बात करें तो वो ऐसे हैं जो बदलाव लाना चाहते हैं और बदलाव लाकर ही रहते हैं। वैसे आपको बता दें, दुनिया भर में सिर्फ Barack Obama ही नहीं है, दुनिया भर के बड़े बड़े नेता और कई बड़े देश ऐसे हैं जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के व्यक्तित्व के कायल हैं। प्रधानमंत्री मोदी एक तरफ जहां देश की विकास की बात करते हैं तो वहीं दिवाली में जवानों के साथ दिवाली मनाते हुए पाकिस्तान और चीन को यह संदेश देते हैं कि भारत समझने और समझाने के लिए तैयार है, लेकिन अगर भारत को आजमाया जाएगा तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। वहीं दूसरी तरफ चीनी मीडिया में एक खबर बड़ी ही तेजी से वायरल हो रही है, जिसके अनुसार यह कहा जा रहा है कि भारत के ऊपर चीन ने DEW यानी कि direct energy weapon, laser weapon का इस्तेमाल किया था, खास तौर पर भारत के सैनिकों पर जो पहाड़ियों में जमे हुए थे। कहा यह जा रहा है कि भारत के सैनिकों ने रणनीतिक दृष्टिकोण से एक महत्वपूर्ण चोटी पर कब्जा कर लिया और जिसके बाद चीन को यह लगने लगा कि यह चोटी आसानी से चली गई भारत के कब्जे में, तो घुसपैठ करना चीन के लिए मुश्किल होगा। चीन जहां से भी घुसपैठ करने की कोशिश करेगा तो भारत को पता चल जाएगा। ऐसे में चीन के मीडिया के अनुसार उस पहाड़ के नीचे डायरेक्ट एनर्जी वीपन को तैनात किया गया और 15 मिनट के अंदर उस पहाड़ की चोटी के ऊपर इतनी गर्मी पैदा कर दी गई कि वहां के सैनिक अपने आप ही वहां से भाग गए और उस चोटी पर वापस से चीन का कब्जा हो गया। लेकिन इसमें कितनी सच्चाई है? दरअसल बात यह है कि चीन के अंदर खुद अराजकता और असंतोष व्याप्त हो गया है। चीन अब अपनी जनता के बीच छवि को सुधारना चाहता है। अगर इतनी बड़ी बात हुई होती तो भारत के सैटेलाइट और भारत की सैटेलाइट के अलावा जो अमेरिका के सैटेलाइट हैं, जिसके साथ भारत ने अब करार भी कर लिया है, वो बता चुके होते। और भारत की जिस तरह की रणनीति है, अगर इस तरह की कोई हरकत हुई होती तो वह मीडिया में वैसे भी छा जाता और भारत इसके जवाब में कुछ न कुछ जरूर करता। तो प्रोपेगेंडा मास्टर चीन के ऊपर भरोसा नहीं किया जा सकता है और वह सिर्फ अपने जनता को खुशफहमी में डालने के लिए ऐसी बातें कह रहा है। वैसे आपको बता दें, DEW यानी कि डायरेक्ट एनर्जी वीपन पे भारत भी काम कर रहा है और भारत भी कई तरह के हथियार बना रहा है। वहीं दूसरी तरफ कंगाली के कगार पर पहुंच चुका पाकिस्तान। चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारे यानी कि सीपेक के लिए अब करीब 20,000 करोड़ रुपए का कर्ज चाह रहा है और वह कर्ज उसे देगा कौन? तो वह कर्ज मांगने के लिए पहुंच चुका है चीन के दरवाजे पर। एक्सप्रेस ट्रिब्यून के रिपोर्ट के अनुसार सीपीईसी के ML-1 project में अन्य कामों के साथ पेशावर से लेकर कराची तक एक लंबी रेलवे ट्रैक बननी है जो कि 1872 किलोमीटर की होगी। इसको अपग्रेड भी करना है और इसका दोहरीकरण भी करना है और इस पर कुल 6.3 बिलियन डॉलर का खर्च होगा। लेकिन पाकिस्तान अभी पहली किस्त के रूप में 2.7 बिलियन डॉलर का कर्ज ले रहा है। पाकिस्तान ऐसे समय में कर्ज ले रहा है जब महामारी को लेकर वह दिवालिया होने की स्थिति में है। वित्त मंत्रालय ने इस पर अपनी सहमति देते हुए लेटर ऑफ इंटेंट को अगले सप्ताह तक भेज दिया। चीन अपनी अगले साल की सभी योजनाओं को इस माह ही अंतिम रूप दे रहा है और ऐसा माना जा रहा है कि पाकिस्तान कर्ज 1% ब्याज पर लेना चाह रहा है। चीन की तरफ से यह साफ नहीं है कि वह इसकी शर्त पर राजी है या नहीं। पाकिस्तान को कई योजनाओं में चीन सहयोग कर रहा है, लेकिन उसका मकसद अपना आर्थिक हित देखना ज़्यादा जरूरी है। आपको बता दें, चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारा यानी कि सीपेक चीन का महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है जो गुलाम कश्मीर और अक्साई चीन जैसे विवादित इलाकों से होकर गुजरता है। भारत लगातार इस प्रोजेक्ट का विरोध करता रहा है क्योंकि वह पीओके से होकर गुजरता है। मुख्य तौर पर यह एक हाईवे और इंफ्रास्ट्रक्चर का प्रोजेक्ट है जो चीन के काशगर प्रांत को पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट से जोड़ेगा। इस प्रोजेक्ट के तहत पाकिस्तान में बंदरगाह, हाईवे, मोटरवे, रेलवे, एयरपोर्ट और पावर प्लांट के साथ ही दूसरे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को विकसित किया जाएगा। वहीं महामारी के दौरान पाकिस्तान की हालत और भी ज़्यादा खस्तेहाल हो गई है। कहा तो ये भी जा रहा है कि चीन इसी के बहाने अब पाकिस्तान पर कब्जा करने के फिराक में है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या चीन पाकिस्तान को इतना बड़ा कर्ज फिर से देगा? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।